हेलो फ्रेंड्स, मैं वरुण आप सभी को स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Varun for technical में। सो दोस्तों, आज के इस video में जो है कि आपको grenaro wireless mic के बारे में जो है कि आपको बताने वाले हैं। Grenaro wireless mic जो है कि हम unboxing भी करेंगे और साथ ही साथ हमने पहले भी एक unboxing video बनाया था, उसमें जो है कि आपको अच्छे से समझाया था, लेकिन फिर भी इस video में जो है कि unboxing भी दिखाऊंगा और उसके बाद जो है कि आपको यूज करना भी सिखाऊंगा। Grenaro wireless mic कैसे यूज करते हैं। काफ़ी लोगों का कमेंट आ रहा है, किसी के मोबाइल में कनेक्ट हो रहा है, किसी के मोबाइल में कनेक्ट नहीं हो रहा है। ये सारा प्रॉब्लम इस video में जो है कि दूर कर देंगे। तो चलिए सबसे पहले unboxing कर लेते हैं। देखिए फ़िलहाल इसका जो है कि बॉक्स जो है इस तरीके से जो है कि दिया गया है और इस बॉक्स में जो है कि आप देख सकते हैं इस सिंगल वाला है, सिंगल माइक है। इसका मॉडल नंबर ध्यान से सुनिए, मॉडल नंबर जे ग्यारह है। अगर मॉडल नंबर जे तेरह मंगा लिए तो उसका कुछ अलग ही सेटिंग है। तो ये जो जे ग्यारह है कौन कौन फ़ोन में काम करेगा ये भी मैं आपको बता दूंगा। जे ग्यारह फ़ोन सिर्फ टाइप सी जो मोबाइल है उसी में वर्क करेगा, अदर मोबाइल में जो है कि वर्क नहीं करेगा। और ये जो है कि एंड्रॉयड वर्जन के लिए जो है कि और यूएस वर्जन और आईफोन वगैरह में जो है कि इसके लिए दिया गया है। यानी कि कहने का मतलब एंड्रॉयड मोबाइल में भी यूज कर सकते हैं और आई आईफोन वगैरह में भी यूज कर सकते हैं। इस माइक्रोफोन का सबसे बेस्ट यूज जो है कि साउंड वगैरह जहाँ पे ज़्यादा नॉइस है वहाँ पे जो है कि आप कर सकते हैं। इसमें देखिए प्लग एंड प्ले ऑप्शन दिया गया है, 20 मीटर का डिस्टेंस है और उसके बाद जो है कि यहाँ पे नॉइस कैंसलेशन एक्टिविटी दिया गया है। हाई सेंसिटिव, इसका अगर धीरे से भी बोलिएगा तो काफ़ी दूर तक जो है कि आवाज़ जाता है। तो ये बहुत ही अच्छा मतलब कह सकते हैं बेस्ट यहाँ पे माइक है और उन यूट्यूबरों के लिए बेस्ट है जो अपने यूट्यूब वीडियोज़ को क्रिएट करते हैं, जहाँ पे हल्ला गुल्ला होते रहता है, उनके लिए जो है कि सबसे बेस्ट है। इस बॉक्स के अंदर मैं आपको थोड़ा दिखाता हूँ। इस बॉक्स को अगर हम ओपन करते हैं तो देखिए जैसे कि आपका ईयर पैड नहीं होता है, तो ईयर पैड की तरह जो है कि यहाँ पे एक बॉक्स दिया जाता है, जो कि आप देख सकते हैं इस तरीके से जो है कि दिया जाता है। और इसमें जो है कि ये माइक जो अभी हम लगा रखे हैं, ये वाला, ये वाला इसी में रखा होता है और यहाँ पे ये रखा होता है और रिसीवर हमारे फ़ोन में लगा हुआ है, ये दोनों इसी में रखा होता है। और एक को जो है कि लगाकर हम मोबाइल में लगा दिए हैं और एक जो है कि हम यहाँ पे ये हमारा माइक है और इसका जो रिसीवर है उसमें लगा दिए हैं।
और इसमें सबसे बड़ी चीज़ यह है कि इसको जो है कि चार्ज करने के लिए ये बॉक्स दिया गया है। इस बॉक्स में आप इजीली ऐसे रखिएगा और इसके साथ एक डाटा केबल दिया गया है, मैं आपको दिखाता हूँ। इसको इस तरह से जो है कि कॉलर में लगा सकते हैं और कॉलर में लगाने के बाद जो है कि आपको आपका वॉइस जो है वो काफ़ी बढ़िया जाएगा। और एक चीज़ और मैं बताऊंगा यहाँ पे, जैसे कि इसको इस तरीके से जो है कि लगाइएगा तो और इसको सीधा आप चार्जर में इस तरीके से जो है कि लगा कर और इसको सीधा प्लग में लगा दीजिएगा, ये आपका चार्ज हो जाएगा। जब ये चार्ज हो जाएगा, जब चार्ज हो इसमें करंट जाएगा चार्जिंग के लिए, तो यहाँ पे एक रेड बत्ती दिया गया है। ये रेड बत्ती आपका जो है कि ब्लिंक करेगा। जब फुल चार्ज होएगा तो बत्ती जो है कि या तो ग्रीन हो जाएगा या तो जो है कि आपका रेड जो ब्लिंक कर रहा था वो ब्लिंक करना बंद कर देगा। ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। दूसरी चीज़, इसका जब आप रिकॉर्डिंग कर लेते हैं तो यहाँ पे चालू करने के लिए एक बटन दिया गया है, इसको जैसे ही दबाइएगा तो ये चालू हो जाएगा। एक बार दबाइएगा तो चालू हो जाएगा, दोबारा दबाइएगा तो ये दो बार ब्लिंक करेगा। एक चीज़ और मैं बताता हूँ कि इसको जो इसमें जो हम लगाए हैं यहाँ पे, इसको लगाने के बाद आपको मोबाइल में एक ओटीजी रहेगा, उस ओटीजी को आपको ऑन कर लेना है। और ओटीजी जैसे ही ऑन कीजिएगा उसके बाद जो है कि इसमें भी एक लाइट दिया गया है और इसमें भी लाइट दिया गया है, यहाँ भी लाइट है। अगर दोनों लाइट देख सकते हैं, इसमें जो है कि हमारा नीचे से जो है कि यहाँ पे लाइट रेड जल रहा है और इसमें भी अगर रेड जलेगा तो समझ लीजिए कि ये हमारा ब्लिंक करेगा। तो ब्लिंक करने का मतलब है कि हमारा जो है कि ओटीजी कनेक्ट नहीं हुआ है। अगर ओटीजी कनेक्ट हो जाएगा तो ये ब्लिंक करना बंद हो जाएगा, यानी कि जो बार बार बंद होगा जलेगा ये यहाँ पे नहीं होगा, ये डायरेक्ट जल रहा है। देखिए ध्यान से, ये भी डायरेक्ट जल रहा है। अगर इसको हम यहाँ से बंद कर देते हैं तो देखिए कैसे होगा। देखिए चालू हो गया। तो अब ये चालू हो गया। इसको नॉइस कैंसिलेशन एक्टिवेट करने के लिए एक बार इसको आपको दबाना है। जैसे ही दबाइएगा तो एक बार लाइट बंद और चालू होगा। देखिए ये एक बार ब्लिंक किया, इसका मतलब कि एक first level noise cancellation activate हो गया है। दूसरा, अगर इसको दोबारा एक बार और दबाते हैं, एक ही बार दबाना है।
देखिए दोबारा दबाएं तो दो बार ब्लिंक किया, तीसरा बार दबाते हैं देखिए एक बार आओ, तीसरा बार दबाएं तो एक बार और ब्लिंक किया, यानी कि तीन लेवल, तीन लेवल तक जो है कि नॉइस कैंसिलेशन एक्टिवेट कर सकते हैं। बिल्कुल आपका नॉइस कैंसिलेशन एक्टिवेट हो जाएगा। और इसको जो है कि इससे जो है कि आप कहीं भी ब्लॉगिंग वगैरह भी अगर आप ब्लॉगिंग में भी यूज करते हैं तो काफ़ी बढ़िया बेस्ट वर्क करने वाला है। और इसका जो है कि मतलब एक यहाँ पे चार्जिंग टाइम जो है कि यहाँ पे चार्जिंग टाइम जो है कि आप सीधा जो है कि 20 मिनट से एक घंटे के अंदर इसको फुल चार्ज कर लेना है। और इसका बैकअप जो है कि सात दिन आठ दिन तक खूब आराम से चल जाता है। और मैं इसको काफ़ी दिन से यूज कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी मैं आपको ये यहाँ पे unboxing भी करके और यूज करके भी दिखा दिया, ताकि आपको ये विश्वास हो कि हाँ ये जो माइक है ये हमारे लिए बेस्ट है या नहीं है। और इसको मैं लगातार अपने जो youtube video है उसको मैं यूज कर रहा हूँ। इस बॉक्स में हमें डाटा केबल भी मिलता है। इस तरह से जो है कि देखिए बॉक्स रहता है, इसमें एक यूजर मैनुअल और वारंटी कार्ड भी इसमें दिया गया है। देखिए एक यूजर मैनुअल है और यहाँ पे एक डाटा केबल है और यहाँ पे यूजर मैनुअल है, देख सकते हैं ये है यूजर मैनुअल। और इसमें एक वारंटी कार्ड भी दिया गया है। देखिए ये है वारंटी कार्ड, इसमें इस तरह से जो कि Grenaro लिखा हुआ है। और इसमें आपको एक चीज़ और बताता हूँ कि अगर आपके पास टाइप सी मोबाइल नहीं है तो क्या इसको यूज कर पाइएगा, तो मैं यहाँ कहूँगा कि ये यूज नहीं कर सकते हैं। देखिए इसमें लिखा गया है स्विच की, उसके बाद यहाँ पे इस तरीके से जो कि अपने मोबाइल में लगाना है। ध्यान से देखिए यहाँ पे इस तरीके से जो कि लगाना है, देख रहे हैं। इसी तरीके से जो है कि आपको अपने मोबाइल में लगा लेना है। ये जो है कि हमारा जब नहीं कनेक्ट रहेगा तो रेड लाइट ब्लिंक करेगा। उसके बाद मान के चलिए आपका ये चार्ज ख़त्म हो जाता है तो डायरेक्ट इस डाटा केबल को जो है कि देखिए डायरेक्ट इस डाटा केबल को मान के चलिए आपका मोबाइल डिस्चार्ज हो जाता है तो आप सीधा क्या कीजिए कि इस चार्जर को यहाँ लगाइए प्लग में, और इसमें जो है कि यहाँ से सीधा इसमें जो दिया गया है इसमें से आप लगा सकते हैं। जब लगा दीजिएगा तो ये मोबाइल भी आपका चार्ज होना चालू हो जाएगा। ये फैसिलिटी मेरे को बहुत ही अच्छा लगा। माइक भी वहाँ पे आपका मोबाइल video भी बनता रहेगा और चार्ज भी होता रहेगा। अगर मान के चलिए इसको चार्ज करना है, इसमें भी हमारा चार्ज ख़त्म हो गया, तो हम डायरेक्ट इसमें जो है देखिए यहाँ पे दिया है, यहाँ से हम डायरेक्ट इसको चार्ज कर सकते हैं। तो ये भी फैसिलिटी मेरे को अच्छा लगा।
उसके बाद एक और फैसिलिटी है, वो फैसिलिटी मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे। जैसे कि इसमें देखिए एक आईफोन के लिए यहाँ पे दिया गया है। आईफोन अगर आप चलाते हैं तो यहाँ पे एक चीज़ देखिए बताता हूँ, यहाँ पे आईफोन के लिए दिया गया है, ध्यान से देखिए, ये आईफोन के लिए आपको क्या करना है, इजीली जो है कि आप हमारा जो इसमें रिसीवर लगा है उसको इसमें लगा देना है इस तरीके से कुछ ऐसे, और इसको आईफोन में लगा देना है। इसको जैसे ही लगा दीजिएगा ये हमारा इजीली जो है कि कनेक्ट हो जाएगा और ये प्रॉपर वर्क करना चालू कर देगा। तो ये बहुत ही कमाल का चीज़ है। दूसरी चीज़ और एक बताना चाहता हूँ, एक और यहाँ पे दिया गया है टाइप सी वाला। तो ये टाइप सी और प्लस में three point five M M jack का दिया गया है। तो इससे क्या होगा कि इसमें मान के चलिए इसमें हम video में लाइव कर रहे हैं, video में लाइव कर रहे हैं तो यहाँ पे हम इजीली जो है कि इसमें, इसमें जो है कि देखिए इस तरीके से जो है कि हम लगा देंगे इसमें, और यहाँ पे हेडफोन लगा लेंगे और हेडफोन जो है कि कान में लगा लेंगे और लाइव स्ट्रीम चालू करेंगे। चाहे जिस भी एप्लीकेशन पे लाइव स्ट्रीम करें, यूट्यूब हो गया, फेसबुक हो गया, जहाँ भी हम लाइव कर रहे हैं, इसको अगर लगा लें हेडफोन तो यहाँ से हमारा सुनाई देगा और जो बोलेंगे वही हमारा यहाँ सुनाई देगा। तो काफ़ी बढ़िया बेस्ट तरीका है। इससे आपका ये होगा कि आप जो भी लाइव स्ट्रीम कीजिएगा तो बार बार बोलना होता है कि आप, आपका जो है कि वॉइस आगे पहुँच रहा है या नहीं। तो आपको सीधा क्या करना है कि आपको इसको यहाँ से हेडफोन ऐसे लगा लेना है टाइप सी, और आपको खुद से जो है कि अपने कानों में लगाकर इसको सुन सकते हैं कि आपका आवाज़ वॉइस जो है कि क्लियर जा रहा है कि नहीं। तो इस तरीके से जो है कि इस माइक को जो है कि आप यूज कर सकते हैं और काफ़ी बेस्ट माइक माना जाता है ग्रेनारो का। अभी लगभग हमने यहाँ पे एक वन ईयर से जो है कि हम इसको यूज कर रहे हैं और काफ़ी बेस्ट परफॉर्मेंस रहा है और शायद आप भी इसको यूज कर सकते हैं। और ये जो है कि ओनली टाइप सी मोबाइल में वर्क करेगा। अगर टाइप सी से लेकर आप अदर, अदर फ़ोन में यूज करना चाहते हैं तो इसको आप बिल्कुल ही यूज नहीं कर पाइएगा। अगर मा-, मान के चलिए मंगा भी लेते हैं तो only iPhone and type C Android mobile में ही यूज कर सकते हैं, अदर में जो है कि यूज नहीं कर सकते हैं। इसके रिगार्डिंग और भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप इसमें जो है कि video में कमेंट कीजिएगा। बाकी आप देख सकते हैं यूजर मैनुअल कुछ इस तरीके से जो कि दिया गया है, जैसे इस तरह से जो है कि बॉक्स में जो है कि पैकेजिंग करके आता है। बाकी इसका लिंक अगर आपको चाहते हैं तो यहाँ पे video को डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, वहाँ से जाकर आप इसको, इसको इजीली जो है कि परचेस कर सकते हैं।
तो आपको ये grenaro wireless mic का unboxing एंड use video कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइएगा। और इसका मॉडल नंबर है ग्रेनारो जे इलेवन। इसमें कई मॉडल अब आने लगे हैं, क्योंकि जब मैं इसको परचेस किया था उस समय एक ही मॉडल था और इसमें एक अब मॉडल, कई सारे मॉडल आने लगे हैं। तो अगर उसके रिगार्डिंग कुछ और भी इंफॉर्मेशन चाहिए कि तो मैं ये जो है कि काफ़ी दिन से यूज कर रहा हूँ। अगर इसको आप परचेस करना चाहते हैं तो ईजिली जो है कि इसको परचेस कर सकते हैं। और ये जो है कि बॉक्स में ईजिली जो है कि कैरी कर सकते हैं। इसको कहीं भी अगर ले जाना हो तो ईजिली जो है कि इस तरह से जो है कि देखिए इसमें जिस तरह से ईयर पैड का होता है चार्जिंग वाला, उस तरह से केस इसमें दिया गया है। और मैं इसको ईजिली जो है कि कैरी कर सकता हूँ, कहीं भी अगर ले जाना हो तो सीधा अपने जेब में इस तरह से जो कैरी करके ले जा सकते हैं। और इसका पावर जो है कि बैकअप जो है कि काफ़ी बढ़िया है। जब ज़रूरत हो तो आप लगा लीजिए और जब ज़रूरत नहीं हो तो इसको कैश में रख लीजिए, ये चार्ज इजीली होता रहेगा। इस video में इतना ही, फिर मिलते हैं आपको एक नए video में। तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद।